बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। Welcome back to my channel QURAISHI'S KITCHEN में आज हम बनाएंगे नाश्ते में बनने वाला सूखा सालन, जो सर्दियों में आने वाली एक ख़ास तरकारी से बनाया जाता है। इसको आप गर्मा-गर्म पराठे के साथ नाश्ते में सर्व करिए, बहुत ही मज़ेदार बनेगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए आप जो भी पैन ले रहे हैं उसमें आप दो से तीन टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डालिए और उसको अच्छे से गर्म करिए। ऑयल गर्म होने के बाद हम उसमें दो मीडियम साइज़ की प्याज का पेस्ट बनाकर शामिल करेंगे। प्याज को आप अच्छे से ऑयल में मिक्स करिए और उसको फ्राई करिए जब तक प्याज का पानी ना सूख जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याज का सारा पानी सूख गया है। अब हम एक एक करके सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें शामिल करेंगे। सबसे पहले हम इसमें आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे और प्याज के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। क्योंकि हम सालन नाश्ते का बना रहे हैं, इसमें ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते, सिर्फ कम मसालों में इसको तैयार करना है। अब हम इसमें शामिल करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, तीन चौथाई चाय का चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चाय का चम्मच धनिया ज़ीरे का पाउडर। ये सारे इंग्रेडिएंट्स को अब हम प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करते जाएंगे और मसालों को अच्छे से भूनेंगे। जब तक भूनेंगे तब तक ये मसालों का सारा कच्चापन नहीं चला जाता। ऐसे ही दो से तीन दफ़ा पानी डालकर आप मसालों को अच्छे से भून लीजिए। मसाले अच्छे से भून जाएंगे तभी सालन अच्छा मज़ेदार बनेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से भून गए हैं और ऊपर तेल भी नज़र आ रहा है। अब हम इसमें शामिल करेंगे एक कप टमाटर का पेस्ट। एक कप टमाटर का पेस्ट बनाने के लिए आपको तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लगेंगे। टमाटर के पेस्ट को हम प्याज की ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हस्बे ज़ायका नमक शामिल करेंगे। आप अपने हिसाब से नमक डालिए, कम या ज़्यादा। मैं यहाँ पर तीन चौथाई चाय का चम्मच नमक डाल रही हूँ। ढककर इस ग्रेवी को हम पकाएंगे, तब तक पकाएंगे जब तक टमाटर का पानी सारा नहीं सूख जाता। बीच-बीच में ढक्कन खोलकर मिलाते जाएंगे।
यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी सारा टमाटर का सूख गया है। अब हम इसमें शामिल करते हैं हरी तुअर की फली। ये है आज का हमारा ख़ास इंग्रेडिएंट जो सर्दियों में मिलता है। हरी तुअर की फली दिखने में ऐसी होती है जैसे आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा है। इसको छील कर अंदर से उसके बीज निकालने चाहिए। जैसे हम मटर के, मटर को छील कर बीज निकालते हैं, वैसे ही इस तुअर की फली के भी बीज को निकाल लेते हैं। मैंने आधा किलो तुअर की फली लिया था, जिसको छीलने के बाद ये 400 से साढ़े चार सौ ग्राम तक निकली है। इस, इसमें से भी मैं आधे ही यूज़ करूँगी, आधा रख लूँगी, यानी 250 ग्राम तक मैं ले रही हूँ और बाकी का मैं रख दूँगी। तुअर की फली शामिल करने के बाद हम इसको प्याज और टमाटर के ग्रेवी में अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और भूनेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक तुअर की फली का कच्चापन नहीं चला जाता। हरी tuvar dal अब अच्छे से भुन गई है। इसमें अब हम आधा कप पानी शामिल करेंगे और इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें कोतमीर शामिल करेंगे। यहाँ पर मैंने एक गुच्छा कोतमीर का लिया था, आधी अब शामिल करेंगे और आधी आगे के लिए हम रख लेंगे। कोतमीर शामिल करने के बाद इसको हम एक बार फिर से मिलाएंगे और कुकर का ढक्कन बंद करके उस पर सीटी लगा देंगे। अब हम दो या तीन सीटी होने देंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि हरी तुअर की फली अच्छे से गल गई है या नहीं। तीन सीटी होने के बाद हम इसको खोलेंगे, सारा प्रेशर निकाल लेंगे कुकर का और इसको हम खोल कर देख लेंगे। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर चेक करेंगे हमारी हरी तुअर गल गई है या नहीं। आप देख सकते हैं तुअर, हरी तुअर अच्छे से गल चुकी है। अब हम इसको मिक्स करेंगे और ढककर पकाएंगे। जब तक पकाएंगे तब तक इसका सारा पानी नहीं सूख जाता।
यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी सारा सूख चुका है। अब हम इसमें हमने जो रखी हुई थी कोतमीर वो शामिल करेंगे और चूल्हे की आंच को सिम पर रखकर एक मिनट के लिए मज़ीद पकाएंगे। हरी तुअर अब बनकर तैयार है। चूल्हे को अब हम बंद कर देंगे और इसको डिश आउट कर लेंगे। हरी तुअर की फली अमूमन सर्दियों में मिलती है। इसको आप ज़्यादा क्वांटिटी में लाकर छील कर उसको फ्रीज़ करके फली को रख लेंगे तो आप साल भर हरी तुअर की फली का सालन नाश्ते में या कभी भी बनाकर किसी भी और तरीके से भी बनाकर खा सकते हैं। इसको आप गर्मा गर्म पराठों के साथ सर्व करिए। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सालन बनेगा, आप भी ट्राई करिए और मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स पर शेयर करिए। लिंक्स मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स के मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रही हूँ, वहाँ पर प्लीज़ फॉलो कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करिए आपको रेसिपी पसंद आई है या नहीं और कौन कौन सी रेसिपी आप सीखना पसंद करेंगे वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की रेसिपी, उम्मीद करती हूँ आप सबको पसंद आई होगी। लाइक और शेयर करिए और जो नए हैं मेरे चैनल पर वो सब्सक्राइब सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिले। तो QURAISHI'S KITCHEN से मुझे दीजिए इजाज़त, अपना और आपके अपनों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। मिलती हूँ मैं फिर एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।